हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं Mehnaz और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं टमाटर चिकन की रेसिपी। तो आज हम tomato chicken बनाएंगे, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। tomato chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक केजी चिकन लिया है। मैंने चिकन को अच्छी तरह से धो लिया है, ये देखिए एकदम क्लीन कर लिया है। और इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो प्याज ली है और प्याज को मैंने यहाँ पे डायमंड शेप में कट किया है। तो एक किलो चिकन के लिए हमें आधा किलो प्याज चाहिए। मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून हल्दी ली है। इसमें हल्दी बहुत कम डलती है, इसीलिए हाफ टी स्पून हल्दी लेंगे। और चार से पाँच तेज़ पत्ते लिए हैं। गरम मसाले में हम सिर्फ तेज़ पत्ते का इस्तेमाल करेंगे और कोई भी साबुत मसाला या पिसा हुआ गरम मसाला नहीं डालेंगे। मैंने यहाँ पे ये दस हरी मिर्चें ली हैं। इनमें जो मिर्च है वो थोड़ी कम होती है, इसीलिए मैंने दस ली हैं और ये बड़ी शेप में कट कर लिया है। मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम दही ली है। आधा कटोरी मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। ये पेस्ट मैंने घर पे ही बनाया है मिक्सर में ग्राइंड करके। हमने यहाँ पे आधा किलो से थोड़े से ज़्यादा टमाटर लिए हैं, क्योंकि हम यहाँ पे tomato chicken बना रहे हैं, इसीलिए हमें इसमें थोड़े टमाटर जो हैं ज़्यादा लगते हैं। ये देसी टमाटर हैं जिसका टेस्ट थोड़ा सा खट्टा होता है। आप चाहें तो टमाटर पौन किलो तक ले सकते हैं एक किलो चिकन के लिए, क्योंकि ये tomato chicken है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें टमाटर ज़्यादा जाएंगे। तो tomato chicken में मेन इंग्रेडिएंट टमाटर और प्याज होता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आधा किलो टमाटर ले लिए हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। मैंने गैस पर एक पतीला रखा है, हम इसको पतीले में बनाएंगे। और मैंने यहाँ पे चार चम्मच भरकर तेल डाला है। अब हम तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें चिकन डाल देंगे। हमें चिकन को अच्छी तरह से तेल में भूनना है। तो जो तेल है वो गर्म हो गया है। इसी टाइम पे हम इसमें ये तेज़ पत्ता डाल देंगे और जितना भी हमारे पास चिकन है सभी चिकन को इस टाइम इसमें डाल देंगे हम। तो ये देखिए मैंने सारा चिकन डाल दिया है। अब हम इसको अच्छी तरह से इसमें भूनेंगे। इसको बीच-बीच में चलाते रहें, क्योंकि जो चिकन होता है वो कई बार जो होता है तले में चिपक जाता है। और वैसे भी हम इसको चलाते हुए भूनेंगे ताकि अच्छी तरह से इवनली सब तरफ से कुक हो जाए। चिकन को भूनते टाइम हम इसमें नमक का इस्तेमाल करेंगे। तो हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना नमक चाहिए इसी टाइम पर हम इसमें नमक डाल देंगे और चिकन को अच्छी तरह से भूनेंगे। अब हम इसमें जो हमारे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है उसको मिला देंगे। हमने इसमें नमक और लहसुन अदरक का पेस्ट मिला दिया है। अब हम इसी मसाले के साथ इसको अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जो चिकन है वो नमक और लहसुन अदरक के फ्लेवर को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर ले अपने अंदर। अब हम अच्छी तरह से लहसुन अदरक में चिकन को भूनेंगे।
ताकि जो लहसुन अदरक का कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाए। तो इसी तरह से हम इसको छः से सात मिनट तक लगातार भूनेंगे। ये देखिए जो ये हमारा चिकन है ये अच्छी तरह से भुन गया है। हमें जितना इसको भूनना था ये भुन चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम इसमें बिल्कुल भी तेल ऐड नहीं करेंगे। आप देख रहे होंगे पतीली में काफ़ी सारा तेल बचा है। हम इसी तेल में जो हमने प्याज काटी है उसको डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें प्याज डाल दी है। अब हम प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें प्याज को बिल्कुल भी गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। हमें प्याज को सिर्फ इतना ही भूनना है कि हमारी जो प्याज है वो ट्रांसल्यूसेंट हो जाए। तो ये देखिए जो प्याज है वो एकदम से खिली खिली हो चुकी है। बस हम हमें जितनी प्याज भूननी थी हमारी प्याज भून चुकी है। अब हम इसमें कटी हुई टमाटर और हरी मिर्चें डाल देंगे जो हमने कट करके रखी थी। तो ये देखिए मैंने सभी टमाटर इसमें डाल दिए हैं। और अब हम इसमें जो हमने हरी मिर्ची कट करी थी उसको भी इसी टाइम पर इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें हरी मिर्च और जो हल्दी थी हाफ टी स्पून वो भी मैंने इसमें मिला दी है। तो अब हम इस मसाले को, यानी कि जो हमने टमाटर और प्याज लिए हैं, अब हम इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे। हमें ये तब तक पकाना है जब तक हमारे जो टमाटर हैं एकदम सॉफ्ट हो जाएं। हमें टमाटर को एकदम सॉफ्ट करना है। हमारे टमाटर अच्छी तरह से गलने चाहिए ताकि हमारी जो ग्रेवी है tomato chicken की वो एक अच्छी सी हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छी सी ग्रेवी तैयार हो जाए। हम इसको अच्छी तरह से चलाते रहेंगे बीच-बीच में। ये देखिए जो टमाटर है वो अच्छी तरह से गल रहे हैं। अभी हमें और अच्छी तरह से इसको पकाना है। जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट होने लगे हैं तो हम इसको कंटिन्यू पकाते रहेंगे और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। मैंने गैस का फ्लेम एकदम हाई रखा है ताकि टमाटर और प्याज अच्छी तरह से पक जाएं। तो ये देखिए जो टमाटर और प्याज हैं ये अच्छी तरह से पक चुके हैं। टमाटर चिकन के लिए हमें सिर्फ इतनी ही जो है टमाटर और प्याज को पकाना है, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। तो टमाटर प्याज अच्छी तरह से पक चुके हैं, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें जो हमारा चिकन है जिसको हमने भून के रखा था, अब, अब हम इसमें ये चिकन डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने सारा चिकन इस टाइम पर इसमें ऐड कर दिया है। ये हमारा लास्ट स्टेप है। इसके बाद हम इसमें दही मिलाएंगे, जो हमने डेढ़ सौ ग्राम दही लिया था। तो ये देखिए अब मैं इसमें दही मिला दूंगी। ये डेढ़ सौ ग्राम दही लिया था मैंने एक के जी चिकन के लिए। अब हम अच्छी तरह से इसको पकाएंगे।
अब मैं इसको अच्छी तरह से चलाऊँगी ताकि जो चिकन है और टमाटर है ये अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाएँ। तो ये देखिए जो टमाटर और चिकन है ये कितनी अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो गया है। अब हम इसको अच्छी तरह से चला देंगे और कम से कम 10 मिनट के लिए इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि जो चिकन है वो अच्छे से टमाटर और प्याज के फ्लेवर को एब्जॉर्ब कर ले अपने अंदर। तो बस अब हम ढक्कन लगा के, या आप चाहें तो ढक्कन खोल कर भी इसको 10 मिनट तक पकने दें। अब हम इसको 10 मिनट तक पकने देंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद हमारा जो चिकन है वो इस तरह से आपको नज़र आएगा। इसको पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से एकदम घुल गया है। और ये देखिए कितना अच्छा इसका ग्रेवी लग रही है। आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, बट जो tomato chicken होता है वो इतना ही थिक खाना लोग पसंद करते हैं। तो आप इसको रुमाली रोटी, नान या सिंपल रोटी के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इस टाइम पर हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे। आप चाहें तो पानी की क्वांटिटी थोड़ी और बढ़ा सकते हैं, बट मैंने इसमें सिर्फ आधा कप पानी ही डाला है। तो ये देखिए इसमें पानी डालने के बाद हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए। तो अब हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारा जो tomato chicken है एकदम रेडी है। तो चलिए चलते हैं tomato chicken को सर्व करने के प्रोसेस पर। ये देखिए मैंने इसको सर्व कर दिया है। आप इसको अपनी पसंद के किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं।
आप इसको बनाएं और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि मैं आपके लिए कौन सी नई रेसिपी बनाऊं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।